तो बात करेंगे नंबर 6 की। ये शुक्र का अंक है, ग्लैमर का सबसे बड़ा अंक माना जाता है। इस अंक की खूबियां, इसकी कमियां, इसकी खासियत और जीवन संवारने के उपाय क्या हो सकते हैं, इस विषय पर बात करेंगे। चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। आज तिथि है श्रावण कृष्ण पक्ष की पंचमी, इसके उपरांत षष्ठी तिथि। नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र। चंद्रमा कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। राहुकाल का समय सवेरे के दस बज के तीस मिनट से दोपहर के बारह बजे तक। पश्चिम दिशा की तरफ यात्रा करने की आज मनाही है, लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है, मजबूरी है, तो जरा सी दही खाकर और भगवान का स्मरण करके अगर आप यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि नंबर 6 का ज्योतिष में क्या महत्व है। ज्योतिष नंबर 6 के बारे में आखिर क्या कहता है। देखिए, अंक 6 जो है ये शुद्ध रूप से शुक्र का अंक है। हर ग्रह का एक स्वामी होता है ना, हर अंक का एक स्वामी होता है, और नंबर 6 का जो स्वामी है वो है शुद्ध रूप से शुक्र। अब चूंकि शुक्र इसका स्वामी है, इसलिए इसमें ग्लैमर भी बहुत है और सौंदर्य भी बहुत है। इसमें ग्लैमर और सौंदर्य कूट कूट कर भरा हुआ है। इस अंक में कुछ हिस्सा बुध का भी पाया जाता है। निन्यानवे परसेंट अगर ये शुक्र है तो एक परसेंट इसमें बुध की संभावनाएं भी होती हैं। इसीलिए 6 अंक वाले प्रेजेंटेशन के जादूगर होते हैं। जो चीज प्रस्तुत करेंगे, जो चीज लिखेंगे, जो चीज बोलेंगे, जो चीज कहेंगे, उसमें उनका जो प्रेजेंटेशन होता है, उसमें जो उनका प्रस्तुतिकरण होता है, वो बड़ा अद्भुत होता है, बड़ा ताकतवर होता है। ये अंक विवाह और प्रेम के मामलों में बहुत कारगर होता है। अगर किसी 6 अंक वाले से आपका प्रेम हो रहा है या 6 अंक वाले से आपका विवाह हो रहा है तो जीवन में सुखी रहने की संभावनाएं निश्चित रूप से बढ़ जाती हैं। और 6 अंक वाला अगर आपके जीवन में आ जाए तो जीवन में और कुछ आए या ना आए, लेकिन आपके जीवन में ग्लैमर और पैसा बहुत आसानी से आना शुरू हो जाता है।